नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर रुमेंद कुमार, कंसल्टेंट पिडियाटीशियन और अगर आपकी नई-नई साधी हुई है और आप माता-पिता बनने वाले हैं या आप फैमिली एक्सपैंड करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए लापकारी हो सकता है क्योंकि इसमें लास्ट में मैं एक ऐसा मैसेज देने वाला हूं जिससे कि आपके बच्चे को जो नर्वस सिस्टम की विक्रिती है उससे बचाओ होने में फायदा होगा तो चलिए हम बात करते हैं आज के टॉपिक नियूरल ट्यूब डिफेक्ट के बारे में तो नियूरल कॉमन जो है अनुवन्सिक विक्रिती है जो बच्चों के ब्रेन और इस्पाइनल कोट को प्रभावित करती है और यह कितना कॉमन है तो यह 0.5 से 10 पड़ती 1000 जन्म लेने वाले बच्चों में हो सकता है तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि करीब करीब 1000 अगर जीवित बच्चे पैदा ले रहे हैं तो उसमें 10 बच्चों को होने की संभावना है अधिक्तम और इसमें होता क्या है कि नियूरल ट्यूब डिफेक्ट जो है न क्लोजर मीड लाइन से शुरू होकर सिफैलो कॉर्डल डिरेक्शन में प्रोग्रेस करता है मतलब उपर भी जाता है नीचे भी जाता है इसी क्लोजर में नियूरल ट्यूब के क्लोजर में अगर डिफेक्ट हो जाए तो यह बहुत सारे नियूरल ट्यूब डिफेक्ट जिस में हम लोग बात करेंगे कि टीसम क्या होता है लेकिन ये विकृति जो आपका pregnancy का सुरू का एक महिना है उसमें ज्यादा होने की समय इसके कारण क्या है तो इसके कारण जो है एक जिक्ट कारण अभी भी मालूम नहीं है इस पर रिसर्च है चल रही है लेकिन सब से जो कॉमन कारण है वो है फॉलिक एसीड डिफिसेंसी एक बीटामिन है जिसके डिफिसेंसी होती है दूसरा कारण है प्री नेटल एक्सपोजर टू एंटी एपिलेप्टिक ट्रग्स अगर गर्वाती माता कोई मिल्गी की दवा ले रहे जैसे खास करके बहल प्रोएट कार बामा जेपीन तो उसमें यह होने की संभावना है उसी तरह कुछ दवाएं हैं जो फोलिक एसीड के एंटागुनिस्ट के रूप में काम करती हैं जैसे अमाइनोप्टेरीन है तो अगर मावो ले रही है तो बच्चे को हो सकता है तीसरा एसोसियेटेड रिस्क फैक्टर है अगर मा को फीवर है तो उससे भी यह कूबिटी बच्चे में जा सकती है और पांचवा है डायबिटीज मेलाइटस अगर माक वो चीनी की विमारी है तो उसमें होगा अगर माको कैंसर के लिए एराडियेशन चल रहा है रिडियो तेरापी चल रहा है तो उसके ट्रिपलोडी मेकल सिंड्रोम आदी इन सब के कारण जो है निउरल ट्यूब डिफेक्ट हो सकता है अब क्या-क्या टाइपस है तो इसको दो टाइपस में बटा गया है प्रामरी निउरल ट्यूब डिफेक्ट और सेकंडरी निउरल ट्यूब डिफेक्ट प्रामरी निउरल ट्यूबलिक्ट में मन इंफीच सीले कि स Own Are yoga कि सेकेंडरी ट्यूबल्मट में मैंavez या डिस जन मेंकी आता है तो जैसा कि आप देख सकते है कि पाकिंग्टो जो है अब टीब्रल मोग यह पर typ यड रहता है उसमें कोई डिफेक्ट नहीं रहता है ले अगर बर्टिब्रल कॉलम में डिफेक्ट रा जाए और उसके कारण जो है मेनिंजेज या स्पाइनल कॉर्ड अंदर से बाहर की तरफ प्रोट्रूट करेंगे तो इस तरह का स्वेलिंग लेगा अगर मेनिंजेज आते हैं सिर्फ मेनिंजियल लेयर आता है तो उसमें मेनिंगोसील होगा अगर स्पाइनल कॉर्ड के साथ मेनिंजेज प्रोट्रूट करता है सैक में तो उसको मेलो मेनिंगोसील काते हैं इस तरह से अलग-अलग यह प्रकार है अब इसमें सिम्टम्स क्या-क्या होगा तो मरीज को जो है आपको अगर नौजात सिसु है तो आपको बच्चे के पीट पर एक डिफेक्ट सीधे-सीधे दिखेगा जिसमें कभी-कभी CSF जो तो सरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड होता है उसका लीकेज दिखाई देता है जीएटी सिम्टम्स में मरीज को कॉंस्टिपेशन होगा बॉल अब्स्ट्रक्शन हो सकता है उसका हेड का साइज बढ़ा होगा मैक्रोसिफैली उसको हम लोग बोलते हैं और इसका कारण हो सकता है है कि बच्चे के अंदर में पानी है मतलब CSF बर रहा है तो उससे उसका हेड का साइज बढ़ा होगा यूरीनरी सिम्टम्स में बच्चा बेड वेटिंग कर देगा लीकिंग ऑफ यूरीन होगा यूरीनरी ट्रैक इंफेक्शन होगा जिसका अलग-अलग सिम्टम बुखार बार-बार पर शाब होना यह सब बच्चा कर सकता है इसके लवा आइज में उसमें कॉंजूगेट आई मुवमेंट और डिफ्रेंट टाइप आफ इसो ट्रोपियाज मिलते हैं बच्चे को क्लब फूट एसोसियेशन में रहा सकता है इसके अलावा कॉंजनाइटल हार्ट आपको कभी कभी देखने को मिलेगा इस पिक्चर में आप देख रहे हैं कि बच्चे को बैक पर जो है वो अब डाइग्नोसिस इसका कैसे करेंगे तो आजकल मेटकल साइंस इतना इडवांस हो गया है कि आप प्री नेटल मतलब बच्चा जब मां के गर्म में हैं तब ही न आप फीटो प्रोटीन जो कि 16-18 वीक्स में एंड प्री नेटल अल्ट्रस ओनोग्राफिय मतलब मां कराने एंड रैपीड इक्विजीशन ओफीटल ले मराई करने से साथ साथ आप जो है आलफा फीटो प्रोटीन और एसी टाइल कुलिन स्ट्रेज एंजाइम का अगर एमन पता चल जाता है कि बच्चे को कोई नियूरल ट्यूब डिफेक्ट है की नहीं तो इसमें दो बात है मां के खून से आलफा पीटो प्रोटीन का जांच करना है और अल्ट्रस ओनोग्राफिक करना है ये मराई करना है और अम्नियोटिक फ्लूइड निकाल कर उससे उसमें भ जागा कि कोई एसोसियेटर सिंड्रोम सोगरा तो नहीं है पोस्नेटल यानि बच्चा जब पैदा हो गया तो मोस्तली इसका डाइग्नोसिस क्लीन कल होता है आप जैसा कि इस पिक्चर में भी देख रहा है कि बिच्चे के बैक में की डिफेक्ट तो ये हां उसके अब बात करते हैं हम लोग मैनेजमेंट का तो ये जो है मल्टी डिसिप्लिनरी एप्रोच है मतलब इसमें बहुत सारे डॉक्टर के ब्रांचे का ज़रूरत पढ़ेगा जिसमें नियूरो सर्जन नियूरो सर्जन नियोनेटरलोजिस्ट पीडियाटीशन जेनेसिट सारे लोगों का कमबाइंड और कोडिनेटेड डिफोर्ट जब लगेगा तब जाके उस बच्चे को हम कोई लाब दे पाएंगे दूसरा चीज है कि चुकि साइन्स इतना एडवांस है कि आजकल इन यूटरो सर्जिकल करेक्शन भी किया जा सकता है और यह पोस्ट नेटल करेक्शन की तुलना में जादे यूजपूल है क्योंकि इन यूटरो जब आप करेक्ट करते हैं टेटिफेक्ट जो है शुरुव जो लेवर पेन उनसेट होने वाला है मतलब लेवर पेन शुरू होने वाला है उससे पहले ही कर सकते हैं जिससे की जो मेनेंजियल सैक है वो रप्चर नहीं हो और उससे कोई लीकेज नहीं हो उसमें कोई डामेज नहीं हो अधरवाइस वहां पर इंफेक्शन होने का चांस पराता है पोस्ट नेटल प्रियाड में जब बच्चे को डिफेक्ट आप देख रहे हैं तो उसको अगर ड्रेसिंग करना है तो इस्टेराइल गौज पिस्ट जो की नॉर्मल से लाइन में सोख होना चाहिए उससे आप करेंगे उसके बाद उस पर प्लास्टिक कवर देंगे बच्चे को प्रोन पोजीशन में आप नर्स करेंगे मतलब ज्यादा प्रोन पोजीशन में लेटा कर रखेंगे ताकि स्वेलिंग पर कोई प्रेसर इफेक्ट नहीं परें और इसके साथ साथ आपको ब्लाडर और बॉल केर का ध्यान देना है अगर जरूरत है तो यूरिनर करते हैं इसका डिफिनिटीव करेक्शन जो है सर्जरी से है वो करते हैं वह टिफेक्ट को करते हैं एक मईने के अंदर अगर उपरेशन किया जया तो ज्ञादे फ्रोटपूल रहा था इसके लिए आप निरो सर्जंद की सला ले आप सबसे जरूरी जो श्लाइड है जिसके विक्रिती से अपने बच्चे को बचा सकते हैं तो वो क्या है फोली के सीड सप्लिमेंटेशन बेगनिंग विफोर कंसेप्शन एंड कंटिन्यूर अंटिल एट लिस्ट थरी मंस आप जो है जैसे माँ प्रिग्नेंट होने वाली है या प्लानिंग है तो उसके पहले ही फोली के सीड देना टाप फोली के सीड का टाबलेट देना सुरू कर दें और यह आप कम से कम तीन महीना तक चालू रखें जिससे कि मा का जो फोर विक्स का पिरियड है जिस वक्त यह निवरल ट्यूब का प्रोफर फॉर्मेशन हो रहा है क्लोजर हो रहा है उस समय बच्चे को फोली के सीड की कमी नहीं हुआ दोज क्या है तो मा जो है 0.4 मिलीग्राम फोली के सीड टाबलेट डेली खाएगी लेकिन अगर उस के मां हाइड रिस्क प्रिग्नेंसी के टेग्री में आती है काने का मतलब के प्रिवियस प्रिग्नेंसी में अगर निवरल ट्यूब डिफेक्ट की हिस्ट्री है तो उस कंडिशन में उसको चार मिलीग्राम का टबलेट डेली खाना है कुछ डाइट सोर्सेज भी है जो पोल मिल्क है ग्रिन लिफी वेजी टेबल से स्पाईनेच है मिल्क है वह कॉड़ ऐस Juno है इस सब ड्यग्र लेकर फॉलीक एसिड लेकिन सबसे ज़रूरियी है कि फोलीके सीड जो है प्रिग्नेंसी सुरू होने मतलब जैसे आप प्लान करा है प्रिग्नेंसी का उस समय से मां को इसे बचाया जा सके क्योंकि कितना भी अच्छा आप सेंटर में जाएंगे इसके डिफेक्ट को रिप्यर करना काफी चैलेंजिंग होगा और बच्चे को मौर्बीडिटी मतलब उसके मौर्बीडिटी और मौटलीटी को घटाना इतना असान टस्क नहीं होगा लेकिन यह प्रिकॉसन ऐसा है जिसे आप इसे बचा सकते हैं तो यह थी आज की सबसे महत्पून जनकारी इसके साथ ही वीडियो को देखने के लिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद